आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से केजे क्लासिस के यूटूब चैनल पर थमनेल आपने विल्कुल सही पड़ा जीएश्टी का रजिस्टेशन अब आपको लेना मुस्किल हो जाएगा सर ऐसा क्यों कह रहे हो पहले से इतना मुस्किल है तो प्रेस लीज के अंदर दो नए पोइंट आए जिसकी वज़े से जीएश्टी का रेजिस्टेशन लेना मुस्किल हो जाएगा इस प्रेस लीज का पूरा एनलाइसिस कर लिया है हमने और इस बार की जो हमारी जन्वरी की मैगजीन है उसमें पूरा एनलाइसिस विद एक्जामपल आपको दे रहे हैं मैगजीन के उपर अभी भारी डिसकाउंट चलना है, अगर किसी ने अभी तक मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है, तो इस नंबर पर बात करके मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले ले, डिसकाउंट जल्दी खतम हो जाएगा, तो इसलिए पहले से इसे बुक करा ले, सर क्या दो नए पॉइंट से जरा बता दीजिए, पॉइंट पहला क्या कहता है, यह कहता है कि अब GST registration कराने के लिए आपको अपना अंगूटा लगाना पड़ेगा, पहले 50 साल, 100 साल पहले अंगूटा लगाया करते थे, अब फिर से history रिपीट कर रही है, अगर आपको पर फ्रोड बहुत जादा हो रहे है, तो इन्होंने क्या कहा है कि एक प्रपोजल रखा है कि अब जो भी व्यक्ति GST registration कराएगा, उसे बायोमेट्रिक बेस आदार अथेंटिकेशन कराना पड़ेगा, बायोमेट्रिक बेस आदार अथेंटिकेशन क्या है, कि आपको अब ये कह रहे हैं कि अगर हमें कोई रिस्की व्यक्ति लगा, तो इसका फिजिकल रजिस्टेशन भी करेंगे, फिजिकल वेरिफिकेशन भी करेंगे, रजिस्टेशन करने से पहले, तो इस दो चीज पहले ये गुजरात में अप्लाई करने की सोच रहे है, अब मुद्द ऐसरीए जो घर अगोटा लगानापड़ेगा तो कहां लगाना पड़ेगा क्या डिपार्ट्मेंट के यहां पर जाकर लगाना पड़ेगा कि अगर हमें जत से Java रहा है जो भी प्रोफेशनल रजिस्टेशन कर रहा है उसे यह कहा दिया जाएगा कि वह अब registration करने से पहले एक machine खरीद लो इसकी एक machine आती है 2000-4000-5000 रुपेगी एक machine खरीद लो और जो भी व्यक्ति registration तुमारे पास कराने आए उसका पहले biometric based अधा अथेंटिकेशन कराना उसी के बाद उसका registration होगा तो यहां पर professional के लिए एक opportunity मिल गई कि आप इसके लिए अपना mind make up कर लेना कि अगर आप GST registration की practice कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि GST registration में क्या चेंजी जा रहे हैं सर क्या इसके लिए rule में फाइदा क्या होगा इससे क्या होगा जो fraud registration होते हैं उन्हें फेक और fraud registration को यह पकड़ पाएंगे क्योंकि आधार काड़ तो किसी का भी उठा कर लियो पैन काड़ तो आप GST registration करते हो तो उसमें एक form होता है REG 01 यह अगर आपने हमारी Google Drive ली होगी तो उसमें बताते हैं पूरा फुल कोर्स में कि REG 01 के दो पार्ट होते हैं पार्ट A होता है पार्ट B होता है यह दो पार्ट होते हैं पार्ट A में क्या होता है कि वो हमसे हमारा pen number मांगता है हमारा नाम मांगता है और email ID और phone number मांगता है अब उस टाइम पर email ID और phone number हम कोई सी भी डाल देते हैं अब होता क्या कि ऐसा भी हो सकता है कि कपिलियन को GST registration करना हो और उसने अपने employee का pen card लगा दिया और उसमें email ID और phone number अपना लगा दिया और उसके नाम पर करोडर पर की फेक बिलिंग कर दी employee को पता ही नहीं है तो अब इन्होंने का ऐसा नहीं होगा आज के बाद क्या करेंगे जब भी आप GST REG 01 में पाट A भरेंगे तो महाँ पर जो email ID और phone number होगा वह आपको डालना नहीं होगा हाथ से कि किस पर OTPI तो सर कहां से आएगा वह email ID और phone number भाईया वह email ID और phone number income tax के database से आएगा CBDT के database से आएगा सर CBDT के database से मतलब क्या अगर आपको याद होगा जब आप pencard apply करते हैं pencard apply करते हैं तो pencard apply करते समय आपसे वह आपकी email ID भी मांगता है और phone number भी मांगता है लेकिन सर मैंने तो 20 साल पहले pencard apply करा था उस time तो मैंने email ID phone number दिया नहीं था और दिया था तो अब वो change हो गया अब उसका क्या करूँ वही मेरे इसाफ से या तो यह जो CBDT के database से email ID और phone number निकालेगा या तो pencard वाली निकालेगा जब pencard तुमने बनवाया था या pencard बनवाने के बाद आप income tax पे जब अपना login create करते हो तो महां पर भी email ID और phone number मांगता है नहीं तो यह महां से लेगा अब सर कोश्चन ही आ गया कि मेरे पास pencard तो है लेकिन income tax का ID और password नहीं है login नहीं बना रखा मैंने यह login बना रखा है तो उसमें मेरे प्रोफेशनल का गया हुआ है accountant का गया है तो यहां पर आपको दिक्कत आएगी अब क्योंकि यहां पर जैसे ही तुम्हारी जी 01 form file करोगे जिसमें part A डालोगे तो वहां पर जो OTP based verification होगी वह registration के टाइम पर उस email ID और phone number पर होगी जो की CBD के database में होगा आप यहां पर क्या होगा CBD के database में ऐसा हो सकता है तुम्हारी email ID और phone number डला ही ना हो तो महाँ पर तुम्हारी verification ही नहीं होगी और अगर डला हो तो आपके professional का डला हो तो यह check कर लेना जब भी किसी व्यक्ति का GST registration करो तो पहले जब उससे pen card मांगो तो साथ में यह भी पूछ लेना भाई email ID phone number किसका किसी व्यक्ति का pen number लेकर GST registration हो जाता है हम उन elements को रोकना चाहते है जो गलत elements है ठीक है pen holder जो है उसे पता होना चाहिए कि तुम्हारा GST registration होना इन्हें क्या बताए जब यह लोग जो फेक government है अपनी कोसिस कर रही है आप मुझे बताना कि comment box में लिखकर कि क्या government का यह सुझाओ यह दो सुझाओ कैसे आपको लगे और आपको वारी वीडियो कैसी लगी और इसका नम detail analysis कर रहे है विद एग्जांपल हमारी magazine तयार है लेकि 31 तारीक तक हम वेट कर रहे है कि कोई circular ना जाए कोई notifications ना जाए तो हम उसे भी cover कर ले तो हम जनवरी के फर्स्ट वीक में आपको magazine आपको दे देंगे तो magazine की subscription लेने के लिए अभी सबसे बहतरी नोका है discount चल रहा है तो आप इसमें book करा ले discount कभी भी खतम हो सकता है तो अपना registration करा ले सर magazine कैसे होती है क्या होती है magazine तो भाई इस number पर WhatsApp करके sample copy ले आपको पता लग जाईगी सर मेरी तो magazine अभी एक्सपायरी नहीं हुए तीन महीने बाद एक्सपायर होगी अभी renew करा लो क्योंकि अभी discount चल रहा है जब आपकी एक्सपायर होगी तब से continue हो जाएगा आशा करतू आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो जादे स